नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय मौर्य और Ajay sir ji YouTube channel पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों DElEd तृतीय सेमेस्टर गणित में आज का हमारा पाठ्यक्रम है चर राशियों का गुणनखंड। तो इस पे आधारित हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा जहां आपको DElEd तृतीय सेमेस्टर के सभी पाठों के वीडियो देखने को मिल जाएंगे। वहां हमने विस्तृत इसकी चर्चा किया हुआ है। आज हम इस पे कुछ प्रश्नों को देखेंगे। तो देख लीजिए दोस्तों, पहला प्रश्न है, देखिए गुणनखंड करो। तो गुणनखंड में देख लीजिए है पंद्रह एक्स प्लस वाई और minus ten A x plus y plus thirty five A B x plus y. तो दोस्तों यहाँ देखिए, यहाँ हमारे पास तीन पद हैं। अब तीनों पदों में हम जो उभयनिष्ठ राशियां होती हैं उनको बाहर निकालते हैं। तो आप पहले देखिए अंकों पे आ जाइए, यहाँ पंद्रह है, यहाँ दस है, यहाँ पैंतीस है। तो पंद्रह दस पैंतीस में उभयनिष्ठ क्या होगा? तो देख लीजिए वह कौन सी ऐसी संख्या है जिससे यह तीनों डिवाइड हो जाएंगी। तो देखिए पाँच, पाँच से देखिए पाँच तिया पंद्रह कट जाएगा, पाँच दूना दस कट जाएगा, पाँच सात पैंतीस कट जाएगा, तो पाँच बाहर आ जाएगा। चलिए ठीक है। और x plus y, x plus y, x plus y देखिए तीनों पदों में मिल रहा है, तो x प्लस वाई भी कॉमन हो जाएगा। अर्थात इनमें हम कॉमन लेंगे five x plus y. Five x plus y जब कॉमन ले लेंगे तो बड़े कोष्टक को बना लीजिए। अब यहाँ देखिए पाँच से पंद्रह में भाग देंगे तो पाँच तिया पंद्रह, और एक्स प्लस वाई से एक्स प्लस वाई देखिए कट जाएगा, निकल जाएगा पूरा का पूरा। एक्स प्लस वाई एक ही पद है, एक ही घात, और एक्स प्लस वाई निकल गया। तो यहाँ क्या मिला, पाँच तिया पंद्रह, यही तीन मिल जाएगा। अब इसमें देख लीजिए ऋण है तो ऋण बना दीजिए, पाँच से दस में भाग दे दीजिए, पाँच दूना दस, दो लिख लीजिए। ए है, ए को लिख लीजिए, और एक्स प्लस वाई एक घात थी, एक घात निकल गया, कुछ नहीं बचा। अब फिर तीसरे पद में आइए, धन है तो धन बना दीजिए, पाँच से भाग दे दीजिए पैंतीस में, पाँच सात पैंतीस, सात लिख दीजिए, और यह ए बी लिख लीजिए, और एक्स प्लस वाई एक घात थी वह निकल गई। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा फाइव एक्स प्लस वाई और फिर three minus two a plus seven a b. ठीक है, अब चाहें तो इसको आप छोटे कोष्टक में भी लिख सकते हैं, एक पद आप बढ़ा करके आप इसको चाहें तो आप छोटे कोष्टक में लिख देंगे, क्योंकि सब पद देखिए अलग अलग हैं। तो थ्री माइनस टू ए और प्लस सेवन ए बी। अब दूसरे गुणनखंड पे आ जाइए। दूसरा है तैंतीस एक्स कोष्टक में a plus b minus c का होल स्क्वायर माइनस पचपन x y a plus b minus c का होल स्क्वायर होल क्यूब, तीन घात है। अब दोस्तों इसमें हमको देखना है कि क्या कॉमन है, क्या उभयनिष्ठ है। तो पहले अंकों पे आइए, तैंतीस है, यहाँ पचपन है, तो देखिए ग्यारह से कट जाएगा तैंतीस, ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह पचे पचपन, तो ग्यारह निकल जाएगा बाहर।
पहले पद में भी एक्स है, दूसरे पद में भी देखिए एक्स है, एक्स निकाल लीजिए। और यह जो कोष्टक में देखिए a plus b minus c का होल स्क्वायर है, देखिए a plus b minus c का यहाँ होल स्क्वायर, यहाँ होल क्यूब, तो छोटी घात है स्क्वायर वाला है, कॉमन ले लीजिए। A plus b minus c का होल स्क्वायर, इतना कॉमन हो जाएगा। तैंतीस अब पचपन में देखिए ग्यारह कॉमन हो जाएगा, एक्स और एक्स वाई में एक्स कॉमन हो जाएगा। अब a plus b minus c का होल स्क्वायर है, यहाँ होल क्यूब में होल स्क्वायर कॉमन हो जाएगा। इतना कॉमन लेने के बाद अब बड़ा कोष्टक बना दीजिए, देखिए क्या बचा, ग्यारह से भाग दीजिए तैंतीस में, ग्यारह तिया तैंतीस, तीन हो गया। एक्स था एक्स निकल गया, और यहाँ देखिए a plus b minus c का होल स्क्वायर था वो पूरा पूरा निकल गया, कुछ नहीं बचा। तो पहले पद में केवल तीन मिलेगा। अब फिर ऋण, फिर आप क्या करेंगे, ऋण लिखेंगे, ग्यारह से पचपन में भाग दीजिए, ग्यारह पचे पचपन, पाँच मिल जाएगा। एक्स है, एक्स तो निकाल ही लिए हैं, तो वाई बचेगा केवल, वाई लिख लीजिए। और यहाँ देखिए a plus b minus c का होल क्यूब था और हमने स्क्वायर निकाला है, तो दो घात निकालेंगे एक घात बच जाएगी, तो कोष्टक में a plus b minus c, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। आइए अगले प्रश्न पे। अगला गुणनखंड हमारा है a x square plus a y square plus five x x square plus five y square plus a x y plus five x y. यहाँ ध्यान से देखिए दोस्तों, छह पद हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छह पदों में देख लीजिए तीन पदों में ए आ रहा है, ए ए ए, और फिर तीन पदों में देखिए फाइव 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 आ रहा है। तो ए वाले पद को एक पास कर लीजिए और फाइव वाले पद को एक पास कर लीजिए। तो देखिए इसको लिखिए ए एक्स स्क्वायर, फिर ए वाई स्क्वायर, यहाँ देखिए लिखा गया a x square plus a y square, और फिर यह है ए एक्स वाई, और फिर प्लस अब फाइव वाले को five x square, five y square और फाइव एक्स वाई। करने के बाद देखिए तीन पद यहाँ का ले लीजिए, तीन पद यहाँ ले लीजिए। तो पहले तीन पदों में कॉमन लीजिए, फिर अंतिम तीन पदों में कॉमन लीजिए। तो पहले तीन पदों में आप देख रहे हैं केवल ए मिल रहा है, ए ए ए, तो ए कॉमन ले लीजिए। तो ए जब उभयनिष्ठ कॉमन होगा, कॉमन निकाल लेंगे तो यहाँ देखिए ए निकल गया तो एक्स स्क्वायर मिल गया, यहाँ ए निकला तो प्लस वाई स्क्वायर मिल गया, अब प्लस बनाइए, यहाँ ए निकला तो एक्स वाई मिल गया। चलिए अंतिम तीन पदों में फाइव निकाल लीजिए, तो फाइव निकालेंगे तो देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर मिलेगा, यहाँ वाई स्क्वायर मिलेगा, यहाँ एक्स वाई मिल जाएगा, x square plus y square plus x y. अब यहाँ देखिए पहले कोष्टक की जो राशि है वही दूसरे कोष्टक की राशि है। देखिए यहाँ x square plus y square plus x y और x square plus y square plus x y, तो एक बार यह पुनः कॉमन हो जाएगा, यही हम पुनः कॉमन ले लेंगे। तो जब इसको पुनः कॉमन ले लेंगे तो यहाँ क्या मिलेगा, पहले पद में ए मिल जाएगा और प्लस दूसरे वाले पद में फाइव मिल जाएगा, तो ए प्लस फाइव, तो यही हमारा गुणनखंड हो गया। चलिए अगले गुणनखंड पर चलते हैं।
अगला गुणनखंड है दोस्तों एक्स स्क्वायर प्लस कोष्टक में a plus one by a कोष्टक बंद into x plus a one. कैसे हल करेंगे दोस्तों? इसको हल करने के लिए दोस्तों पहले हमको इस कोष्टक को तोड़ना होगा। कोष्टक तोड़ेंगे तो x का इन दोनों पदों में गुणा होगा, क्योंकि x देखिए बाहर है कोष्टक के, तो गुणा कर लीजिए एक्स स्क्वायर अब प्लस ए का x में गुणा करेंगे ए एक्स हो जाएगा, अब प्लस वन बाई ए का x में गुणा करेंगे one by a into x अब प्लस वन। अब दोस्तों यहाँ देखिए यहाँ कॉमन कब होगा, यहाँ अगर हम कॉमन लेते हैं तो देखिए इन दोनों पदों में एक्स कॉमन हो जाएगा इन दोनों पदों में, लेकिन यहाँ कुछ कॉमन दिखाई नहीं दे रहा है। तो यहाँ आपको ध्यान रखन, रखना है दोस्तों कि यहाँ ए से गुणा करेंगे ए से भाग देंगे, जिससे मान में परिवर्तन न हो। तो इस वन को हम लिख देंगे ए बाई ए, क्योंकि देखिए यहाँ वन बाई ए है, अगर यहाँ भी वन बाई ए होता तो कॉमन हो जाता, इसलिए इस वन को लिख देंगे ए बाई ए, क्योंकि ए से ए कैंसिल होगा, एक ही बार एक मिलेगा, तो हम इतना यहाँ कर देंगे। इतना आपको याद रखना है इस प्रश्न में। अब पहले दो पदों में देखिए चार पद हैं तो दो दो पदों में कॉमन लेंगे, तो पहले दो पदों में देखिए एक्स कॉमन हो जाएगा, एक्स की दो घात यहाँ एक्स की एक घात, तो एक्स कॉमन हो जाएगा, तो कोष्टक में यहाँ देखिए एक्स की एक घात मिल जाएगा, अर्थात एक्स मिल जाएगा, और धन यहाँ देखिए एक घात था निकल गया तो ए मिलेगा, ए। देखिए एक्स स्क्वायर में से एक्स निकला एक्स मिल गया, ए एक्स में से एक्स निकला ए मिल गया, एक्स प्लस ए। अब प्लस, अब इन दोनों पदों में देखिए वन बाई ए कॉमन ले ली, तो वन बाई ए कॉमन लेंगे तो ऊपर देखिए एक्स मिल जाएगा और यहाँ ऊपर ए मिल जाएगा, तो एक्स प्लस ए। अब इस कोष्टक में एक्स प्लस ए मिल गया, इस कोष्टक में भी एक्स प्लस ए मिल गया, इसको फिर कॉमन ले लेंगे, तो एक्स प्लस ए जब कॉमन ले लेंगे तो पहले पद में देखिए एक्स है, एक्स लिख लेंगे और धन, और यहाँ देखिए वन बाई ए, तो x plus one by a, तो यही हमारा गुणनखंड हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों उनचास एक्स स्क्वायर बटे बत्तीस ऋण पच्चीस वाई स्क्वायर बटे अट्ठारह, इसका भी हमको गुणनखंड करना है। तो यहाँ देख लीजिए एक वर्गांतर का सूत्र होता है a square minus b square बराबर ए प्लस बी एक कोष्टक में इंटू ए माइनस बी दूसरे कोष्टक में, a square minus b square equal to a plus b into a minus b. इसको हम उसी रूप में बनाएंगे, लेकिन हम यहाँ देख रहे हैं कि नीचे देखिए ऊपर देखिए ऊपर तो कॉमन कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन बत्तीस और अट्ठारह में कॉमन है, देखिए दो से कट जाएगा दोनों, तो यहाँ देखिए हमको हर के रूप में हर में कॉमन लेना है, तो इसलिए one by two, one by two common लेंगे, क्योंकि ऊपर तो कॉमन नहीं है तो वन हो जाएगा। अब बाई यहाँ देखिए हर में दो कॉमन है तो बाई टू, अब वन बाई टू कॉमन लेंगे तो ऊपर वाली राशि उनचास एक्स स्क्वायर तो वैसे ही रहेगी, लेकिन यह देखिए दो से भाग देंगे बत्तीस में तो सोलह बार जाएगी। और ये देखिए पच्चीस वाई स्क्वायर तो ऐसे ही लिखेंगे, अब बटे अट्ठारह में तो दो से भाग देंगे दो नौ अट्ठारह। चलिए ठीक है, अब यहाँ देखिए इसको हम वर्ग के रूप में लिखेंगे तो उनचास को हम सात का वर्ग लिख सकते हैं, सात सत्ते उनचास, और एक्स स्क्वायर को एक्स का वर्ग लिख देंगे, और देखिए सोलह को चार का वर्ग लिख देंगे क्योंकि चार चौके सोलह। चलिए तो इसको हम लिख देंगे सेवन एक्स बाई फोर का होल स्क्वायर। देखिए सात सत्ते उनचास, एक्स का वर्ग करेंगे एक्स वर्ग और चार चौके सोलह, ठीक है। अब वैसे ही हम इस पच्चीस वाई स्क्वायर बाई नाइन को भी करेंगे, twenty five y square by nine को करेंगे तो देखिए पाँच पच्चीस पच्चीस होता है, और वाई को वाई स्क्वायर है तो वाई का स्क्वायर कर देंगे और नौ को तीन तरीका नौ, इसको हम पाँच वाई बटे तीन का होल स्क्वायर कर देंगे। अब देखिए ये हमारा हो गया ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर, ये हमारा पूरा ए है, ए पूरा बी है, A square minus B square. तो एक बार इनको जोड़ लेते हैं, एक बार इनको घटा देते हैं। तो वन बाई टू तो बाहर है ही, एक बार जोड़ लीजिए सेवन एक्स बाई फोर और plus five five y by three एक कोष्टक में, और फिर दूसरे कोष्टक में सेवन एक्स बाई फोर और minus five y by three, क्योंकि एक कोष्टक में ए प्लस बी दूसरे कोष्टक में ए माइनस बी। तो यह गुणनखंड हमारा हो गया। अब आगे चलते हैं। दोस्तों आप लोग देख रहे हैं Ajay sir ji YouTube channel को। दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर लीजिए दोस्तों, और डिस्क्रिप्शन में मिले, लिंक मिलेगा दोस्तों, जहां पे जा करके आप DElEd तृतीय सेमेस्टर के संपूर्ण पाठ के वीडियो विस्तृत रूप से देख सकते हैं। वहां हमने देखिए सब्जेक्टिव बताया था, वहां subjective part one, part two, part three करके मिलेगा। यह तो ऑब्जेक्टिव आपको इस तरह से इसका सोल्यूशन प्रश्न का मिलेगा। देख लीजिए प्रश्न है एक दशमलव छः पाँच गुणे एक दशमलव छः पाँच ऋण एक दशमलव तीन पाँच गुणे एक दशमलव तीन पाँच और बटे एक दशमलव छः पाँच ऋण एक दशमलव तीन पाँच। कैसे इसको हम हल करेंगे? वैसे देखिए दोस्तों गुणनखंड के साथ साथ आसानी से हल होगा, नहीं तो इसका इसमें गुणा करेंगे, इसका इसमें गुणा करेंगे, फिर इसका इसका घटा करके भाग देंगे तो बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है। आप कैसे हल करेंगे देख लीजिए दोस्तों। यहाँ हम देख रहे हैं कि दो राशियाँ आई हैं, एक दशमलव छः पाँच, एक दशमलव तीन पाँच। तो एक दशमलव छः पाँच को हम ए मान लेंगे, अब एक दशमलव तीन पाँच को हम बी मान लेंगे। अब वह हम इसमें रखेंगे तो जहाँ एक दशमलव छः पाँच मिलेगा वहाँ ए, और जहाँ एक दशमलव तीन पाँच मिलेगा बी रखेंगे तो हमको मिल जाएगा ए गुणे ए और इन बी गुणे बी, अब बटे ए माइनस बी। अब यहाँ देख रहे हैं ए गुणे ए तो ए स्क्वायर हो गया, ऋण बी गुणे बी बी स्क्वायर हो गया, अब बटे ए माइनस बी। चलिए अब A square minus B square का सूत्र आपको पता है, एक कोष्टक में ए प्लस बी इंटू दूसरे कोष्टक में ए माइनस बी, अब बटे ए माइनस बी है। अब इस ए माइनस बी से ए माइनस बी कट गया, अब बचा क्या, ए प्लस बी बचा, तो ए का मान क्या है एक दशमलव छः पाँच और धन बी का मान एक दशमलव तीन पाँच। अब देखिए जोड़ लीजिए सीधे, जोड़ने पे कितना आएगा तीन दशमलव जीरो जीरो अर्थात तीन हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए अगर गुणा करते हैं आप इसको तो गुणा करने में आपको बहुत लंबा समय लगाना होता। अब इसको इसका निचोड़ क्या है, निचोड़ आपको मिल गया ए प्लस बी, अर्थात इनको जोड़ना है एक दशमलव छः पाँच धन एक दशमलव तीन पाँच बराबर तीन। चलिए अंतिम प्रश्न को देखते हैं, इक्यासी ए क्यूब माइनस छत्तीस ए। तो दोस्तों इसको हमको हल करना है तो कैसे हल करेंगे, यहाँ दोस्तों देख लीजिए इक्यासी ए क्यूब माइनस छत्तीस ए में कॉमन क्या है, तो देखिए नौ नौ इक्यासी नौ चौक छत्तीस, तो नौ कॉमन हो जाएगा। अब ए क्यूब और ए, यहाँ तीन घात यहाँ एक घात, तो छोटी घात कॉमन होती है, ए कॉमन हो जाएगा। अब भाग दे दीजिए, नौ नौ इक्यासी नौ मिल जाएगा, और तीन घात में से दो एक घात निकली तो ए स्क्वायर बच जाएगा, और माइनस नौ चौक के छत्तीस चार मिल जाएगा, ये तो निकल ही गया है। अब इसको हम वर्ग के रूप में लिखेंगे तो नौ को तीन का वर्ग लिख सकते हैं, और ए का वर्ग है ही तो थ्री ए का होल स्क्वायर कर देंगे, और माइनस चार को दो का वर्ग लिख सकते हैं तो दो का वर्ग कर देंगे। अब यहाँ भी देखिए A square minus B square बन गया, एक कोष्टक में ए प्लस बी दूसरे कोष्टक में ए माइनस बी, तो three A plus two एक कोष्टक में, थ्री ए माइनस टू दूसरे कोष्टक में। इसी के साथ ये दोस्तों वीडियो समाप्त हो रहा है, धन्यवाद।